Military paathshaala में आपका स्वागत है। मैं प्रोफेसर DN Maurya. आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि OROP-3 में Y ग्रुप के पेंशनर को क्या मिला। Y ग्रुप के पेंशनर टेबल नंबर 7 में रखे गए हैं, चाहे वो 1/1/2016 से पहले रिटायर हुए हैं या 1/1/2016 के बाद रिटायर हुए हैं। OROP-2 में भी ऐसा हुआ था और OROP-3 में भी ऐसा ही टेबल बनाया गया है। यहाँ पर मैं पेंशन सबकी Y ग्रुप में रैंक वाइज बताने वाला हूँ। इसमें से कुछ रैंक जो ऑनरेरी लेवल के हैं, जैसे ऑनरेरी नायक, नायक, ऑनरेरी हवलदार, ऑनरेरी नायब सूबेदार, उसको मैंने ओमिट किया है क्योंकि इसके इक्विवेलेंट रैंक जो है नेवी और एयरफोर्स में नहीं होते हैं, तो इसलिए मैंने कुछ रैंक को इसमें से ओमिट किया है ताकि हर फोर्सेज के लोग अपना इक्विवेलेंट रैंक के हिसाब से अपना पेंशन समझ सकें कि कितना मिलने वाला है। यहाँ पर मैंने 15 साल जो कि मिनिमम सर्विस है वहाँ से स्टार्ट होती है, उसके पहले जो है जो पेंशनर्स हैं वो दूसरे कैटेगरी में आते हैं। तो मिनिमम सर्विस 15 साल से लेकर मैंने 32 साल तक कवर किया है। कुछ उसमें बीच में एक आध दो स्टेप मैंने स्किप किया है, जंप किया है, ताकि पूरा का पूरा चीज़ आपको एक पेज पर दिखा सकूं, एक टेबल पर दिखा सकूं और इसमें काफ़ी कंजेशन ना हो, सब लोग इसे आसानी से समझ सकें। तो इस ग्रुप में सबसे अच्छी बात यह है कि Y ग्रुप में सबको कुछ न कुछ मिला है। तो चलिए देखते हैं टेबल के माध्यम से किस रैंक की पेंशन, पेंशन कितनी बड़ी है। इससे पहले निवेदन है, जो लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब करें और लोग लाइक करें और दूसरों के साथ शेयर करें। तो चलिए देखते हैं टेबल के माध्यम से किसकी पेंशन कितनी बड़ी है Y ग्रुप में। तो चलिए देखते हैं टेबल के माध्यम से Y ग्रुप की पेंशन कितनी बड़ी है। यहाँ पर हमने लिया है OROP-2 Y ग्रुप और यहाँ पर हमने रखा है राइट साइड में OROP-3 Y ग्रुप। इन दोनों को कंपेयर करेंगे कि OROP-2 में कितनी पेंशन थी और अभी बढ़ के कितनी पेंशन हो गई है। यहाँ पर हमने लिया है qualifying service, years of service 15 साल, 18 साल, 20, 22, 24, 25, 28, 30 और 32। यहाँ पर हमने सभी रैंक लिए हैं। सिपाही उसके इक्विवेलेंट होते हैं, नेवी में सीमैन, एयरफोर्स में होते हैं एयरक्राफ्टमैन। सिमिलरली नायक नेवी में लीडिंग, एयरफोर्स में कॉर्पोरल, आर्मी में हवलदार, देन नेवी में पेटी अफसर, सर्जेंट एयरफोर्स में, फिर नायब सूबेदार C P O, J W O, फिर सूबेदार M C P O 2 in navy, warrant officer in air force, Subedar major M C P O 1 and M W O. तो इसको देखते हैं कि पहला 15 साल के सर्विस में सिपाही को OROP-2 में मिलता था 18,807।
जो कि यहाँ पर बढ़कर twenty thousand three hundred twenty five हो गया है। तो थाउजेंड प्लस की इसमें बढ़ोतरी हुई है। अट्ठारह साल की सर्विस में सिपाही को मिलता था एट्टीन एट ज़ीरो सेवन, वही पेंशन यहाँ भी है, जो कि अभी बढ़कर ये बीस हज़ार फोर सिक्सटी टू, बीस हज़ार चार सौ बासठ हो गई है। तो पेंशन यहाँ पर बढ़ी है। इसी तरह से देखिए अट्ठाईस साल की सर्विस में पेंशन थी उन्नीस हज़ार सात सौ उनहत्तर, नाइनटीन सेवन सिक्स नाइन, जो कि OROP-3 में बढ़कर twenty two thousand six hundred fifty nine हो गई है। दूसरे रैंक में आइए नायक में twenty thousand one hundred seven था पंद्रह साल की सर्विस में, जो कि बढ़कर twenty thousand six eighty two हो गई है, पाँच छः सौ रुपये की बढ़ोतरी हुई है। यहाँ पर बीस साल की सर्विस में नायक को मिलता था OROP-2 में twenty thousand nine sixty three, जो कि यहाँ पर बढ़कर twenty two seven twenty six हो गई है। इसी तरह से पच्चीस साल की सर्विस में नायक को था twenty one six eight eight, जो कि यहाँ पर बढ़कर twenty three six five nine हो गई है। तो पेंशन हर लेवल पर बढ़ी है। हवलदार को भी देखेंगे तो फिफ्टीन ईयर्स में twenty one seven eight two था, जो यहाँ पर twenty one nine eight eight हुआ है, कुछ बढ़ा है दो सौ ढाई सौ के आसपास। बीस साल के सर्विस में हवलदार का था twenty twenty two thousand seven rupees, जो कि यहाँ पर बढ़कर अभी हो गई है twenty four seven sixty three. चौबीस साल में हवलदार की पेंशन थी OROP-2 में twenty two two five seven, जो कि यहाँ पर बढ़कर twenty four seven six three हो गई है। तो यहाँ पर भी सबकी पेंशन बढ़ती हुई हर लेवल में, हर रैंक में। उसके बाद नायब सूबेदार का देखिए twenty two five seven eight पंद्रह साल की सर्विस में OROP-2 में, जो कि OROP-3 में twenty three one seventy five pension बढ़ी है। नायब सूबेदार का अट्ठाईस साल की सर्विस में twenty six zero seven five है, जो कि यहाँ पर बढ़ कर के twenty seven nine five zero हो गया है। इसी तरह से सूबेदार का भी देखेंगे, पंद्रह साल में कोई से Y ग्रुप में कोई बनता नहीं है सूबेदार, तो नेवी आर्मी एयरफोर्स में, लेकिन फॉर सम पर्पस कंपेरिजन के लिए यहाँ पर दिखाया गया है। सिर्फ ये दो लेवल हैं, ये दो पीरियड हैं जहाँ के अट्ठारह साल में सूबेदार की पेंशन थी OROP-2 में twenty seven five five zero और यह घट करके हो गई है twenty seven thousand one hundred. Similarly twenty year service में twenty seven five five zero थी, जो घट कर हो गई ट्वेंटी सेवन वन हंड्रेड। लेकिन यहाँ पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि अट्ठारह साल की सर्विस में Y ग्रुप में हार्डली कोई सूबेदार लेवल में पहुँचता है। लेकिन उसके बाद जैसे ही बाईस साल में पहुँचते हैं, जो सूबेदार की पेंशन थी OROP-2 में twenty eight zero five zero, वो बढ़ करके twenty eight eight zero zero हो जाती है। सिमिलरली और आगे बढ़ेंगे तो तीस साल में थर्टी वन थाउजेंड था, जो कि बढ़ के thirty one thousand five hundred हो गया। सूबेदार मेजर का अगेन पंद्रह अठारह साल में कोई बनता नहीं है। लेटेस्ट से बाईस साल में twenty eight thousand six hundred तो twenty eight thousand eight hundred हुआ है। पेंशन कम बढ़ी है लेकिन बढ़ी है।
Sorry twenty twenty eight thousand six hundred से हो गया है thirty one thousand nine hundred. तो यहाँ पर पेंशन बढ़ी हुई है। ट्वेंटी एट ईयर्स में देखिए twenty nine thousand seven hundred था, जो बढ़ के thirty three thousand seven five zero हो गया है। तो इस तरह से थर्टी टू ईयर्स में thirty three thousand four hundred था, जो बढ़ के thirty four thousand five hundred and seventy five हो गया है। तो इस तरह से Y ग्रुप में पेंशन सबकी बढ़ी हुई है।